हेलो प्यारे विद्यार्थियों, Sama Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम इंग्लिश के formative assessment eight का सोल्यूशन करेंगे, यानी जानेंगे इनके आंसर को किस तरीके से अपने को सॉल्व करना है। I hope कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को अवश्य दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। फर्स्ट है tick the word that rhymes with the word sing, यानी सिंग से मिलता जुलता, यानी सिंग से मिलता हुआ राइमिंग वर्ड कौन सा है। जैसे विंक, किंग, पिंक, सिंक। तो रिंग, सिंग, यानी किंग और सिंक, तो अपने को डाइट करना है किंग, यानी लास्ट का जो साउंड है वो कैसा आ रहा है, सिंग, किंग। नेक्स्ट है tick the word that rhymes with the word walk, यानी वॉक का राइमिंग वर्ड कौन सा है, डे, चौक, वे, ड्रिंक। तो वॉक, चौक, तो अपने चौक पे क्या कर देंगे, टिक कर देंगे, तो ये अपना राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है look at the picture and tick the missing letter to complete the word. अब आपको सबसे पहले पिक्चर को देखना है, पिक्चर में क्या दिया हुआ है, यानी हैन है, मुर्गी दी हुई है, यहाँ पे ई एन लिखा हुआ है, तो मिसिंग लेटर कौन सा होगा, B G T H, H होगा, तो एच क्या हो जाएगा अपना सही हो जाएगा, यहाँ पे एच लिखा हैन। नेक्स्ट है look at the picture and tick the missing letter to complete the word. अब इस ये क्या है, रिंग है, तो रिंग में क्या होता है, स्टार्टिंग कहाँ से होता है, आर से होता है, तो आर कहाँ पे है, जैसे डी एस पी आर, तो आर अपने क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, आर यहाँ लिख देंगे रिंग, तो ये अपना वर्ड क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, मिसिंग लेटर अपने को मिल गया। नेक्स्ट है write the alphabet that comes before the given letters, यानी आपसे पूछा गया है, यानी जो लेटर्स जो दे रखा है, अल्फाबेट जो दे रखा है लेटर, उससे पहले क्या आता है। जैसे डी दे रखा है तो डी से पहले, अब आपको ध्यान रखना स्मॉल नहीं लिखना है क्योंकि ये कैपिटल में लिखा है तो कैपिटल में लिखना है। अब ये कह रहा है डी से पहले क्या आएगा, तो सी आएगा, आर से पहले क्या आएगा, क्यू आएगा, ओ से पहले क्या आएगा, एन आएगा, और जेड से पहले क्या आएगा, वाई आएगा। तो आपको इस तरीके से लिखना है। नेक्स्ट है write the alphabet that comes after the given letters, जो लेटर्स जो दे रखा है उसके बाद कौन सा लेटर आएगा, तो ई है, ई के बाद एफ आता है, जी है तो जी के बाद क्या आता है, एच आता है, एच है, एच के बाद आई आता है, जे है, जे के बाद के आता है, जे के एच आई, यानी इस तरीके से पहले और बाद में पूछा गया है। तो बिफोर का मतलब होता है पहले, यानी जो पहले कौन सा आएगा, और यहाँ पूछा गया है आफ्टर, तो आफ्टर का मतलब होता है बाद में, आफ्टर का मतलब बाद में और बिफोर का मतलब पहले। नेक्स्ट है write the alphabet that comes between the letters, यानी इनके बीच में कौन सा आएगा। अब ये स्मॉल दे रखे हैं तो आपको स्मॉल लिखना है, तो बी और डी के बीच में क्या आएगा, सी, तो बी सी डी। पी और आर के बीच में क्या आएगा, क्यू, तो आपको क्यू लिखना है। एम और ओ के बीच में क्या आएगा, एन, एम एन ओ, यानी कंटिन्यू पढ़ो इनको आ जाएगा समझ में। एक्स और जेड के बीच में वाई, एक्स वाई जेड।
नेक्स्ट है fill in the blanks with the appropriate pronoun his और हर, यानी हिज का यूज करना है आपको ही के साथ या नेम के साथ में, और हर का यूज करना है आपको सी। तो कैसे करेंगे, जैसे Mohan is a student, Mohan एक लड़का है, this is his pencil. अब मोहन है, मोहन क्या होगा, इसका प्रोनाउन जब यूज करेंगे तो ही आएगा, तो ही के सेंस में अपने को लगाना है हिज, तो this is his pencil. फिर है Sita is a doctor, this is her box. अब सीता है, सीता के लिए क्या यूज करते हैं, सी का यूज करते हैं, तो सी सी का जो ऑब्जेक्ट वो हो जाएगा वो हो जाएगा हर, तो अपने को यहाँ यूज करना है हर। नेक्स्ट है fill in the blanks appropriate pronoun his और हर, यानी सेम वही है। तो Vinesh is a man, this is his his bike, यानी यह जो आदमी है वो विनेश है और यह बाइक उसकी है, किसकी, विनेश की। उसकी कौन, यानी विनेश के सेंस में कह रहा है। Kiran Devi is a singer, Kiran Devi एक सिंगर है, this is her sitar, ये सितार उसकी उसका है। तो अब यहाँ पे हर क्यों लगाया, क्योंकि यहाँ पे नाम क्या है, किरण देवी। किरण देवी के लिए अपन प्रोनाउन सी यूज करते हैं और सी के सेंस में हर सितार। तो I hope कि आपको ये फॉर्मेटिव असेसमेंट अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you.